Question number 4, by what least number should the given number be divided to get a perfect square number? In each case find the number whose square is the new number. देखिए ये 1575 है, इसको किस नंबर से डिवाइड किया जाए कि एक परफेक्ट स्क्वायर मिल जाए। कैसे करना है वो ये देखिए। सबसे पहले आप क्वेश्चन उतारेंगे 1575 और इस 1575 के प्राइम फैक्टर्स लेंगे आप। तो मैं 3 से डिवाइड करता हूं तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिर थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अगेन 3 से तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। फिर 5 से तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, और फिर 5 से ये 7 टाइम्स और 7 से 1 टाइम्स, यानी कि 1575 को आप प्राइम फैक्टर्स के प्रोडक्ट में क्या लिखोगे, 3 की पावर कितने हैं ये 2 इंटू 5 की पावर 2 इंटू 7। देखिए यहाँ पर 7 सिर्फ एक है, अगर यहाँ 2 होते तो ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर होता। इसमें ये पूछा गया था किससे डिवाइड करें, तो इसका पेयर नहीं बन पाया ना, तो इसी से डिवाइड करना पड़ेगा। आपको लिखना है कि to get a perfect square number divide it by किससे, 7 से। यानी कि जो नया नंबर होगा, अब जो न्यू नंबर होगा डिवाइड करने के बाद वो क्या हो जाएगा, 3 की पावर 2 इंटू 5 की पावर 2, क्योंकि 7 से डिवाइड कर दिया, 7 तो कैंसिल हो गया। जिसको आप और क्या लिख सकते हो, 3 इंटू 5 की पावर होल 2, और इसको क्या लिखोगे, 15 की पावर 2। तो अब क्वेश्चन में से आपको लिखना है क्या कि the number, the number whose square is the new number is कितना है, ये आंसर है 15। आई होप आपको फर्स्ट पार्ट समझ में आया होगा। चलते हैं सेकंड पार्ट पर। अब सेकंड पार्ट देखिए, 9075, हमने क्या किया, 9075 के प्राइम फैक्टर्स ले लिए। तो 9075 को आप प्राइम फैक्टर्स में ऐसे लिखेंगे, 3 एक बार है, 5 टू टाइम्स है, 11 टू टाइम्स है। इसमें यह पूछा गया है किस नंबर से डिवाइड करें कि परफेक्ट स्क्वायर बने। तो देखो यहाँ 3 का पेयर नहीं बन पाया, तो आपको क्या करना पड़ेगा, परफेक्ट स्क्वायर नंबर लेने के लिए डिवाइड करना पड़ेगा इसी 3 से। क्यों? क्योंकि इसका पेयर नहीं बन पाया। तो जो नया नंबर होगा डिवाइड करने के बाद उसमें 3 नहीं होगा। तो यहाँ 5 स्क्वायर इंटू 11 स्क्वायर है, तो 5 इंटू 11 का होल स्क्वायर हो जाएगा, और फाइव इलेवन ज़ा फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव का स्क्वायर। तो आप लिखेंगे the number whose square is the new number is, यही आंसर 55। करते हैं नेक्स्ट पार्ट। थर्ड पार्ट है 4851। सबसे पहले हमने क्या किया, 4851 के प्राइम फैक्टर्स ले लिए। तो 3 कितने बार है, 2 टाइम्स, 7 2 टाइम्स, 11 1 टाइम्स। तो उसने पूछा है कि किस नंबर से डिवाइड करें कि परफेक्ट स्क्वायर बने। तो इसका पेयर 11 का नहीं है, तो 11 से ही डिवाइड करना पड़ा। तो हमने लिखा है to get a perfect square number divided by 11। जब ये 11 से डिवाइड हो गया तो जो नया नंबर मिला है उसमें ये 3 की पावर 2 भी होगा, 7 की पावर 2 भी होगा, क्योंकि 11 से डिवाइड किया है तो 11 यहाँ से हट जाएगा। तो 3 इंटू सेवन की होल पावर 2 लिखेंगे, जिसको 21 का स्क्वायर कह, कह, कहेंगे, क्योंकि थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। तो जो नया नंबर है जिसका स्क्वायर है, है ना, the number whose square is the new number is 21। करते हैं नेक्स्ट पार्ट। फोर्थ पार्ट है 3380। सबसे पहले हमने प्राइम फैक्टर्स ले लिए 3380 के, वो ये आए। तो 3380 को प्रोडक्ट में क्या लिखोगे, 2 की पावर 2, क्योंकि 2 है, 5 1 बार और 13 2 बार। तो ये कह रहा है किससे डिवाइड करें कि परफेक्ट स्क्वायर मिल जाए। तो देखो यहाँ 5 का पेयर नहीं बना, तो 5 से ही डिवाइड करना पड़ेगा। तो हमने लिखा to get a perfect square number divided by 5। अब 5 से डिवाइड कर दिया तो नया नंबर क्या होगा, उसमें 5 नहीं होगा, यानी कि 2 की पावर 2 इंटू 13 की पावर 2। तो इसको लिखेंगे 2 इंटू 13 की होल पावर 2 और 13 टू जा 26, 26 का स्क्वायर। तो the number whose square is the new number is 26। करते हैं नेक्स्ट पार्ट। अब फिफ्थ पार्ट है 4500। देखिए सबसे पहले हमने क्या किया, 4500 के प्राइम फैक्टर्स ले लिए। तो देखो 2 कितने बार है, 2 टाइम्स, 3 कितने बार है, 2 टाइम्स, और देखो 5 का एक पेयर ये बन गया और एक 5 रिमेनिंग रह गया। तो अगर हम इसी 5 से डिवाइड कर दें तो ये हमें परफेक्ट स्क्वायर नंबर मिल जाएगा। तो हमने लिखा to get a perfect square number divided by 5। तो जो नया नंबर होगा उसमें एक 5 कम होगा, क्यों? क्योंकि 5 से डिवाइड कर दिया। तो ये ऐसे ही आया, ये भी ऐसे ही आया, ये भी ऐसे ही, और 5 से डिवाइड हो चुका है, ठीक है।
तो two into three into five यहाँ लिखा और सब पे होल पावर टू लगा दी। इसको मल्टीप्लाई किया, फाइव टू जा टेन, थ्री जा थर्टी, तो थर्टी का स्क्वायर यानी कि थर्टी की पावर टू। तो जो नया नंबर है, the number whose square is the new number is thirty, तो यही हमारा थर्टी आंसर है। देखिए sixth part seven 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 six, हमने क्या किया, सेवन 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 सिक्स के प्राइम फैक्टर्स लिए। तो देखो यहाँ पर टू कितने बार है, ये टू बार, इसका पेयर बन गया, मतलब सेवन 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 सिक्स को हम प्राइम फैक्टर्स में लिख रहे हैं। तो इस टू के पावर टू, ये वाला एक पेयर ये बन गया, और देखो ये वाला रह गया, इसका पेयर नहीं बना है ना, और थ्री की पावर टू और इस भी थ्री की पावर टू और एक ये रह गया, तो इनके पेयर नहीं बने, एक टू का और एक थ्री का। तो हम क्या कहेंगे, to get a perfect square number divide it by एक ये वाला टू और एक ये वाला थ्री, यानी कि टू थ्री जा सिक्स। आपको सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा इस नंबर को, तब ये हमें क्या मिलेगा, परफेक्ट स्क्वायर नंबर। तो जो नया नंबर है उसमें टू और थ्री नहीं होंगे, बाकी सब ऐसे ही। तो ये two into two into three into three लिख कर होल पावर टू लगा देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स का स्क्वायर। तो हम कहेंगे the number whose square is the new number is thirty six. Seventh part eight eight two zero. सबसे पहले हमने प्राइम फैक्टर्स लिए एट एट टू जीरो के, तो एट एट टू जीरो को एक्सप्रेस करेंगे हम, टू की पावर कितना टू, थ्री की पावर टू, फाइव सिर्फ एक बार रहा है, और सेवन की power two. To get a perfect square number divide करना पड़ेगा जिसका पेयर नहीं बनाया उससे, यानी कि इस फाइव का नहीं बनाना तो फाइव से करना पड़ेगा। तो जो नया नंबर आया है उसमें ये सारे होंगे, बस वो फाइव नहीं होगा जिससे डिवाइड किया। तो हमने two into three into seven लिख कर सब पर पावर टू लगा दी, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सेवन ज़ा फोर्टी टू, तो फोर्टी टू का square. The number whose square is the new number is, यही आंसर होता है फोर्टी टू। नेक्स्ट पार्ट करते हैं, लास्ट पार्ट हमारा फोर जीरो फाइव सिक्स। सबसे पहले हमने क्या किया, फोर जीरो फाइव सिक्स के प्राइम फैक्टर्स ले लिए। तो फोर जीरो फाइव सिक्स को आप एक्सप्रेस कर सकते हो प्राइम फैक्टर्स में। टू कितने बार है, टू, ये पेयर बन गया, और देखो ये छूट गया, क्योंकि ये सिर्फ एक ही है, और एक ये थ्री का पेयर नहीं बना, वो ये लिख दिया, और थर्टीन का पेयर बन गया। हमको पेयर बनाने होते हैं। तो हमने क्या कहा कि to get a perfect square number divide it by इन दोनों से। क्यों? क्योंकि इनके पेयर नहीं बने, तो टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स, सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा। तो जो नया नंबर आएगा उसमें ये सब होंगे, बस यही सिक्स नहीं होगा, टू थ्री जा, बाकी सब ऐसे ही लिख दिया। तो टू इंटू थर्टीन की होल पावर टू और थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर। तो जो number, the number whose square is the new number is twenty six. I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।